हेलो दोस्तों, chhattisgarh ke mega project के एपिसोड नंबर दो में आपका स्वागत है। मेरा नाम है केशव साहू और आप देख रहे हैं CG matter YouTube channel. तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा प्यारा chhattisgarh हमारे प्यारे भारतीय राज्यों में एक महत्वपूर्ण और उभरता हुआ राज्य है दोस्तों, जो अपनी अद्वितीय आदिवासी कला संस्कृति, वन्य जीव विविधता और उच्च क्वालिटी खनिज संपदा के लिए चर्चित है। Chhattisgarh सरकार ने विभिन्न मेगा परियोजनाओं की शुरुआत की है, जिनका निर्माण राज्य के सामरिक, आर्थिक और आधारभूत ढांचा को मजबूत करने के उद्देश्य से किया है। दोस्तों, यहाँ हम chhattisgarh के प्रमुख मेगा परियोजनाओं के बारे में एक संक्षिप्त वर्णन प्रस्तुत कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। छत्तीस पहला है Chhattisgarh विधानसभा भवन। नया भवन जो है अटल नगर नया रायपुर में महानदी भवन व मंत्रालय के पास किया जा रहा है। दोस्तों, महानदी भवन मंत्रालय और इंद्रावती भवन के पास किया जा रहा है। नए विधानसभा भवन का निर्माण इक्यावन एकड़ भूमि पर किया गया है, जबकि पुराने विधानसभा भवन का निर्माण पचपन एकड़ भूमि पर किया गया था। कुल लागत की बात करें दोस्तों तो इस प्रोजेक्ट की कुल लागत 270 करोड़ रुपए है। इसमें दर्शक दीर्घा, अधिकारी दीर्घा, पत्रकार दीर्घा, अध्यक्षीय दीर्घा का निर्माण किया जा रहा है। इसके अलावा विधानसभा अध्यक्ष, मुख्यमंत्रियों, मंत्रियों, नेता प्रतिपक्ष, उपाध्यक्ष और मुख्य सचिव व अन्य के लिए कक्ष, मीटिंग हॉल एंड स्टाफ कक्ष भी बनाए जा रहे हैं। अब आपके मन में दोस्तों एक सवाल आ रहा होगा, जब पुराना भवन मौजूद था तो नए भवन की आवश्यकता क्यों आन पड़ी? तो इसका जवाब है दोस्तों, प्रशासनिक सुदृढ़ता व एकीकरण व कार्यों का शीघ्र क्रियान्वयन और समन्वय। विधानसभा में, इसके अलावा विधानसभा में आधुनिक तकनीक व बेहतर अधोसंरचनात्मक सुविधाओं का विकास करना दोस्तों। फिर इसके साथ साथ नवा रायपुर अटल नगर को बसाहट व अन्य आर्थिक गतिविधियों के लिए प्रोत्साहित करना इसका उद्देश्य है दोस्तों। इसके बाद अगले मेगा प्रोजेक्ट की बात करें दोस्तों तो वह Rajnandgaon Durg Raipur metro train project. 2013 से इस प्रोजेक्ट पर बात चल रही थी दोस्तों, जब DMRC Delhi metro rail corporation ने इस पर अपनी फिजिबिलिटी स्टडी अर्थात अध्ययन प्रस्तुत किया था। इसकी कुल अनुमानित लागत की बात करें दोस्तों तो यह बीस हज़ार करोड़ रुपए इसकी अनुमानित लागत है इस प्रोजेक्ट की। राजनांदगांव दुर्ग रायपुर मेट्रो ट्रेन के निर्माण को तीन भागों में बांटा गया है दोस्तों। पहला फर्स्ट फेज दुर्ग से रायपुर 45 किलोमीटर तक, इसके अगर कुल अनुमानित लागत की बात करें तो छः सौ छः हज़ार करोड़ रुपए हैं। फिर सेकंड फेज में अगर बात करें तो फिर राजनांदगांव से दुर्ग 45 किलोमीटर तक, इसकी अगर अनुमानित लागत की बात करें तो 8000 करोड़ रुपए हैं। फिर थर्ड फेज फेज में तेलीबांधा रायपुर से नया रायपुर अटल नगर तक कुल 40 किलोमीटर, इसकी कुल लागत की बात करें दोस्तों तो अभी चर्चा का विषय बना हुआ है। 7 मार्च 2023 को प्रस्तुत बजट में इस परियोजना के लिए यानी कि बजट आवंटित किया गया है दोस्तों। इसका निर्माण रेलवे और नवा रायपुर विकास प्राधिकरण मिलकर आपस में सहयोग करेंगे इसके निर्माण की प्रक्रिया में। इसके बाद अगले मेजर प्रोजेक्ट की बात करें दोस्तों तो वह आईआईटी भिलाई। देश आईआईटी भिलाई देश के तेईसवें नंबर के आईआईटी हैं। इसका निर्माण एजुकेशन राजधानी भिलाई के कुठेला भाठा में किया जा रहा है दोस्तों। इसका भव्य कैंपस चार सौ पैंतालीस एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है दोस्तों। इसके निर्माण की अगर कुल लागत की बात करें तो इसकी अनुमानित लागत एक हज़ार करोड़ रुपए है दोस्तों। इसका निर्माण एल एन टी कंपनी कर रही है। आईआईटी भिलाई में पढ़ाई यानी कि शिक्षा सत्र की शुरुआत 2016 से ही शुरू हो गई है, जो अस्थायी कैंपस के रूप में सेजबहार रायपुर के गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज में संचालित हो रही है। आईआईटी भिलाई को आईआईटी हैदराबाद के साथ संबद्ध किया गया है दोस्तों। अगस्त 2023 में आईआईटी भिलाई के कैंपस का उद्घाटन प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा करने की संभावना है दोस्तों। यहाँ अगर कोर्स की बात करें तो बीटेक, एमटेक और पीएचडी कोर्स प्रोवाइड किए जाते हैं। इसके साथ ही इसके साथ ही दोस्तों छत्तीसगढ़ मध्य भारत का इकलौता राज्य बन गया है जहाँ IIT, IIM, NIT, triple IT, law university और एम्स जैसे संस्थान स्थित हैं, जो छत्तीसगढ़ के युवाओं में शिक्षा और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में बेहतर अवसर को बढ़ावा देती है और यहाँ के विद्यार्थियों को के उज्जवल भविष्य को सपा उज्जवल भविष्य को साकार करने में अपनी अहम भूमिका निभाती है। छत्तीसगढ़ के अगले मेगा प्रोजेक्ट की बात करें दोस्तों तो वह है Nagarnar steel plant. Nagarnar steel plant Jagdalpur Bastar से 16 किलोमीटर दूरी पर नगरनार ग्राम पंचायत में स्थित है दोस्तों। इसकी कुल क्षमता की अगर बात करें तो 30 लाख टन प्रतिवर्ष इसकी उत्पादन क्षमता है और कुल लागत की बात करें दोस्तों तो इसकी कुल लागत तेईस हज़ार एक सौ चालीस करोड़ रुपए है। इसे NMDC national mineral development corporation जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टील के अंतर्गत काम करती है, ने डेवलप किया है दोस्तों। एनएमडीसी चौदह नवरत्न कंपनियों में से एक नवरत्न कंपनी है। वर्तमान में इसके कई भागों में उत्पादन कार्य शुरू हो चुका है दोस्तों। नगरनार स्टील प्लांट की विशेषताओं की बात करें दोस्तों तो यह भारत के सबसे बड़े ब्लास्ट फर्नेस में से एक की यूनिट यहाँ पर स्थापित की गई है, जिसकी क्षमता चार हज़ार पाँच सौ छः एन एम प्रति वर्ष है दोस्तों। हाल ही के दिनों में यह प्लांट अपने विनिवेशीकरण नीति को लेकर काफ़ी चर्चा में रहा दोस्तों। तो ये थे दोस्तों chhattisgarh ke mega project जो छत्तीसगढ़ के भविष्य को बदल कर रख देंगे तथा यहाँ के युवाओं को युवाओं को लोगों को बेहतर रोजगार और विकास के अवसर अवसर प्रदान।